हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभात और दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में जिसका नाम है My Smart Trick. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे RRB NTPC के ऊपर। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि RRB NTPC का आज जो आंसर है वो जारी कर दिया जाएगा। इस वीडियो में हम लोग दोस्तों बात करेंगे कि CBT 1 का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों हम लोग ये भी बात करेंगे कि CBT 1 का रिजल्ट कब तक आएगा और दोस्तों CBT 2 का एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है। अगर दोस्तों उससे पहले आप मेरे चैनल पर नहीं हुए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। इसमें हम दोस्तों अगर टोटल पोस्ट की बात करें तो दोस्तों वो था पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर टोटल पोस्ट है, ठीक है दोस्तों, पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर टोटल पोस्ट था। इसमें टोटल फॉर्म फिलअप की बात करें तो एक पॉइंट पच्चीस करोड़ दोस्तों इसमें टोटल फॉर्म फिलअप हुआ था। उपस्थिति की बात करें दोस्तों कि एग्जाम में कितने लड़के उपस्थित हो पाए थे तो दोस्तों वो था फिफ्टी परसेंट, ठीक है, यानी कि बासठ पॉइंट पाँच लाख जो कैंडिडेट थे वो एग्जाम में उपस्थित हो पाए थे, ठीक है। रिजल्ट दोस्तों इसमें देगा बीस गुना, ठीक है, इसमें रिजल्ट दोस्तों देगा बीस गुना, मतलब कि सात लाख पाँच हज़ार पाँच सौ चालीस कैंडिडेट का दोस्तों रिजल्ट आएगा। अब दोस्तों बात करेंगे हम लोग CBT 1 रिजल्ट कब तक आ सकता है और दोस्तों CBT 2 एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है। दोस्तों उससे पहले हम लोग बात कर लेंगे आंसर की के ऊपर और दोस्तों ऑब्जेक्शन के ऊपर, ठीक है। आंसर की के लिए दोस्तों जो रेलवे की तरफ से डेट निर्धारित किया गया है वो है सोलह अगस्त से तेईस अगस्त तक आप अपना आंसर की चेक कर सकते हैं, ठीक है। सोलह अगस्त से लेकर दोस्तों तेईस अगस्त तक आप अपना आंसर की चेक कर सकते हैं। बात करें दोस्तों ऑब्जेक्शन की, तो दोस्तों उसके लिए डेट निर्धारित किया गया अठारह अगस्त से लेकर आप तेईस अगस्त तक आप क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है काफ़ी सारे फेज और दोस्तों काफ़ी सारे शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट कराए गए, ऐसे में दोस्तों काफ़ी सारा क्वेश्चन गलत हो जाता है और दोस्तों किसी किसी क्वेश्चन का ऑप्शन भी गलत हो जाता है। तो दोस्तों ऑब्जेक्शन का जो मामला है उसको सॉर्ट आउट करने में कम से कम दोस्तों मिनिमम बारह से पंद्रह दिन निकल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपने एएलपी का एग्जाम दिया होगा दोस्तों तो उसमें आपने देखा होगा एक रिवाइज्ड आंसर की भी जारी किया गया था, ठीक है। तो दोस्तों इसमें भी उम्मीद ये लगाया जा सकता है कि इसमें भी एक रिवाइज्ड आंसर की आएगा। तो दोस्तों ये पूरे मामले में दोस्तों करीब करीब बीस से पच्चीस दिन निकल जाने, ठीक है। तो ऐसे में आप दोस्तों अगर बात करें हम लोग CBT 1 result date की, तो दोस्तों बीस से पच्चीस सितंबर तक इसका रिजल्ट जो है वो जारी किया जा सकता है, ठीक है। बीस से पच्चीस सितंबर तक दोस्तों इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा CBT 1 का। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं CBT 2 एग्जाम डेट के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि अक्टूबर के महीने में भारत में ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि दोस्तों कोरोना का थर्ड वेव आने वाला है। ऐसे में दोस्तों अगर हम लोग बात करें CBT 2 एग्जाम के बारे में, दोस्तों जैसे कि बीस से पच्चीस सितंबर तक इसका रिजल्ट CBT 1 का रिजल्ट आ जाता है, तो दोस्तों ऐसे में आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं अक्टूबर के पहले सप्ताह में आयोग की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा दोस्तों कि CBT 2 एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है, ठीक है। वो दोस्तों अक्टूबर में ही पता चल पाएगा पहले सप्ताह में कि एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं CBT 1 का जो दोस्तों एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसके बारे में। तो दोस्तों अगर आप इन चारों बोर्ड से किसी एक बोर्ड में फॉर्म अप्लाई किया है, इलाहाबाद, अजमेर, कोलकाता और चंडीगढ़। दोस्तों इलाहाबाद की बात करें दोस्तों चौवालीस चालीस चार हज़ार निन्यानवे पोस्ट है, अजमेर में दोस्तों सत्रह सौ तिहत्तर पोस्ट है, कोलकाता में उनतीस सौ उनचास पोस्ट है और दोस्तों चंडीगढ़ की बात करें तो चौबीस सौ तिरासी पोस्ट है, ठीक है। अगर दोस्तों इन चारों में से आपने किसी भी एक बोर्ड में फॉर्म अप्लाई किया है तो दोस्तों उसके कट ऑफ के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों।
अगर दोस्तों बात करें हम लोग जनरल कैंडिडेट का, तो दोस्तों इसमें अगर आपका 70 से 73 के बीच मार्क्स आ रहा है तो दोस्तों आप सी बी टी टू की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। 70 से 73 के बीच अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो दोस्तों आप सी बी टी टू का तैयारी कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर रहे थे ई डब्ल्यू एस की। अगर दोस्तों आपका मार्क्स 64 से लेकर दोस्तों 67 के बीच आ रहा है तो आप सी बी टी टू की तैयारी कर सकते हैं। ओबीसी कैंडिडेट की दोस्तों अगर बात करें, अगर आपका मार्क्स दोस्तों 66 से लेकर 69 के बीच आ रहा है तो आप सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं। एससी कैंडिडेट की दोस्तों अगर बात करें, अगर आपका मार्क्स दोस्तों 62 से लेकर दोस्तों 65 के बीच आ रहा है तो आप सी बी टी टू की तैयारी में लग जाएं दोस्तों। एसटी कैंडिडेट की दोस्तों अगर बात करें, अगर आपका मार्क्स दोस्तों अंठावन से लेकर दोस्तों 60 के बीच आ रहा है तो आप सी बी टी टू की तैयारी दोस्तों कर सकते हैं, ठीक है। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट की अगर दोस्तों बात करें, अगर इनका मार्क्स दोस्तों बासठ से लेकर सड़सठ के बीच आ रहा है तो दोस्तों ये भी सी बी टी टू की तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जितना भी मैंने कट ऑफ लिखा है वो दोस्तों नॉर्मलाइज मार्क्स है, ठीक है, नॉर्मलाइज मार्क्स है दोस्तों, ठीक है। इससे दोस्तों मार्क्स ज़्यादा तो नहीं जाएगा, इससे कम जाने की संभावना है, ठीक है। इससे दो तीन नंबर दोस्तों कम ही जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, ठीक है। दोस्तों मैं फिर से आपको बता दूं दोस्तों ये नॉर्मलाइज्ड मार्क्स है, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम लोग त्रिवेंद्रम, भुवनेश्वर, सिलीगुड़ी और मुजफ्फरपुर जोन की, ठीक है दोस्तों। त्रिवेंद्रम की दोस्तों अगर बात करें तो आठ सौ संतानवे पोस्ट था। भुवनेश्वर की बात करें तो चार सौ चार सौ अंठानवे पोस्ट है, सिलीगुड़ी चार सौ तैंतालीस और दोस्तों मुजफ्फरपुर जो जोन है उसमें तीन सौ उनतीस टोटल पोस्ट है, ठीक है दोस्तों। इसमें अगर हम जनरल कैंडिडेट की बात करें तो इनका मार्क्स अगर दोस्तों पैंसठ से अड़सठ के बीच आ रहा है तो ये सी बी टी टू की तैयारी दोस्तों कर सकते हैं। ई डब्ल्यू एस की दोस्तों बात करें तो बासठ से चौंसठ के बीच आ रहा है तो सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं। अगर दोस्तों ओबीसी कैंडिडेट की दोस्तों हम लोग बात करें तो तिरसठ से पैंसठ इनका एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। तिरसठ से पैंसठ अगर इनका मार्क्स आ रहा है दोस्तों तो आप सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं, ठीक है। ऐसे कैंडिडेट की दोस्तों बात करें तो अंठावन से अंठावन से साठ दोस्तों इनका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है दोस्तों वो रहने वाला है। एस टी कैंडिडेट की दोस्तों अगर बात करें तो चौवन से संतावन जाने की संभावना है। और दोस्तों अगर पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट की बात करें तो साठ से चौंसठ अगर इनका मार्क्स आ रहा है तो दोस्तों आप सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं। बाकी जोन्स का दोस्तों मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ। तो चलिए दोस्तों हम लोग बाकी बचे जोन के बारे में भी बात कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों एक आपको ये इन्फॉर्मेशन देना था कि दोस्तों जैसे आप अपना आंसर की चेक कर लीजिएगा तो दोस्तों उसके बाद आप, आप जितना आपका मार्क्स आ रहा है वो और साथ ही साथ दोस्तों आपका कैटेगरी दोनों मेरे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। इससे दोस्तों क्या होगा कि हमारे चैनल की तरफ से एक सर्वे भी हो जाएगा, इससे एग्जैक्ट जो कट ऑफ है दोस्तों वो पता चल जाएगा कितना कट ऑफ जा सकता है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं बाकी के जोन्स को। दोस्तों अगर बात कर ले हम चेन्नई, सिकंदराबाद, बेंगलोर, जम्मू, मालदा और दोस्तों गोरखपुर जोन की। दोस्तों चेन्नई की अगर बात करें तो यहाँ पर टोटल पोस्ट की संख्या थी दोस्तों छब्बीस सौ चौरानवे, सिकंदराबाद बत्तीस सौ चौंतीस, बेंगलोर चौबीस सौ सत्तर, जम्मू आठ सौ अंठानवे, मालदा दस सौ तैंतालीस और दोस्तों गोरखपुर बारह सौ अंठानवे, इतना पोस्ट है दोस्तों। अगर दोस्तों आप इन सारे बोर्ड में से किसी एक बोर्ड में आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो दोस्तों बात करें जनरल का कितना कट ऑफ जा सकता है इन सारे जोन्स का, ठीक है। तो दोस्तों बात करें जनरल का तो चौंसठ से अड़सठ अगर आपका मार्क्स आ रहा है, ठीक है, चौंसठ से अड़सठ, तो आप सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं दोस्तों। ये नॉर्मलाइज मार्क्स है, एक बार फिर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ई डब्ल्यू एस की दोस्तों अगर बात करें, अगर इनका मार्क्स दोस्तों साठ से चौंसठ के बीच आ रहा है तो ये भी दोस्तों सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं। ओबीसी की अगर दोस्तों बात करें तो साठ से चौंसठ अगर इनका मार्क्स आ रहा है साठ से चौंसठ दोस्तों, तो ये भी सी बी टी टू की तैयारी कर सकते हैं। एस सी कैंडिडेट की दोस्तों हम लोग बात करें तो संतावन से साठ इनका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है। एस टी कैंडिडेट की दोस्तों बात करें तो पचास से चौवन इनका एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने की संभावना है। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट की दोस्तों बात करें तो अंठावन से बासठ इनका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है, ठीक है, अंठावन से बासठ इतना दोस्तों, इतना के बीच आपका मार्क्स आ रहा है तो आप सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मुंबई, रांची, अहमदाबाद, पटना, भोपाल, बिलासपुर और दोस्तों गुवाहाटी बोर्ड की। मुंबई में दोस्तों छत्तीस सौ पैंसठ पोस्ट है, रांची में तेरह सौ छियासी, अहमदाबाद में दोस्तों दस सौ चौबीस, पटना में दस सौ उनचालीस, भोपाल की बात करें तो नौ सौ संतावन, बिलासपुर में बारह सौ सात और दोस्तों गुवाहाटी में टोटल आठ सौ इक्यावन पोस्ट है। इन सारे दोस्तों जो बोर्ड है इनमें आप किसी भी बोर्ड में आप फॉर्म अप्लाई किए हैं तो दोस्तों इसका भी कट ऑफ के बारे में बात हम बात कर लेते हैं। बात करें दोस्तों जनरल कैंडिडेट की, अगर आपका मार्क्स अड़सठ से लेकर दोस्तों सत्तर के बीच आ रहा है तो आप सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं, ठीक है। बात करें ई डब्ल्यू एस की, तो दोस्तों अगर आपका मार्क्स साठ से पैंसठ के बीच आ रहा है तो आप भी सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं। ओ बी सी कैंडिडेट की बात करें दोस्तों तो इनका एक्सपेक्टेड कट ऑफ दोस्तों पैंसठ से अड़सठ रहने की संभावना है। एस सी कैंडिडेट की दोस्तों हम लोग बात करें तो साठ से बासठ के जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो जाने की संभावना है। एस टी कैंडिडेट की बात करें तो पचपन से अंठावन इनका कट ऑफ जा सकता है, पचपन से दोस्तों अंठावन, ठीक है। और दोस्तों अब हम लोग बात कर रहे थे पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट की, तो इनका दोस्तों एक्सपेक्टेड कट ऑफ साठ से चौंसठ रहने की संभावना है। अगर दोस्तों आपका मार्क्स इतना के बीच आ रहा है तो दोस्तों आप भी सी बी टी टू की तैयारी में लग सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हमें यही बताना था कि सी बी टी वन का रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो दोस्तों वो मैंने बता दिया बीस से पच्चीस सितंबर तक दोस्तों आपका सी बी टी वन का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में कुल मिलाकर आपको यही बताना था कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है। दोस्तों जब आप अपना आंसर की चेक कर लीजिए दोस्तों अपना मार्क्स और दोस्तों कैटेगरी दोनों मेरे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।